आगरा के शाहगंज में रहने वाले भाई अनीस और फैजल खानदानी दर्जी हैं और इनके पिता स्वर्गीय मोहम्मद अजीज भी इसी काम को करते थे। फैजल उम्र में छोटा है और बीकॉम के बाद जर्मन लैंग्वेज का डिप्लोमा कर गाइड बनने की तैयारी कर रहा है। फैजल बड़े भाई अनीस के साथ घर पर ही दर्जी की दुकान में बैठता है। फैजल का मन बचपन से ही कुछ अलग करने का था और इसके लिए अचानक दो साल पहले आइडिया दिमाग में आया और उसने भाई के साथ मिलकर सत्रह फीट लंबे और अठारह फीट चौड़े पटरे के कपड़े का कच्छा तैयार किया था। हालांकि ये विश्व रिकॉर्ड में कायम नहीं हो सका था और इसे सिर्फ यूनिक रिकॉर्ड से ही संतोष करना पड़ा था। अनीस और फैजल उसके बाद फिर कुछ अलग कर विश्व रिकॉर्ड बनाना चाहते थे। अनीस और फैजल का खानदान समाजवादी पार्टी का प्रशंसक रहा है और ये दोनों भाई भी अखिलेश यादव के प्रशंसक हैं। ऐसे में कुछ अलग करने के लिए उन्होंने अखिलेश यादव के लिए एक समाजवादी टोपी तैयार की है। इसके लिए उन्होंने पहले इंटरनेट पर सर्चिंग की है ताकि इस बार वो विश्व रिकॉर्ड बनाने से ना चूकें। अनीस के अनुसार उन्होंने इक्यावन मीटर डबल अर्ज का खादी कपड़ा लेकर छह घंटे की मेहनत के बाद दस किलो वजन की करीब पच्चीस फीट लंबी और छह फुट चौड़ी टोपी तैयार की है। टोपी की लागत कुल पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये आई है। इसमें मेहनत का पैसा नहीं जोड़ा गया है। उन्होंने इसे वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल कराने के लिए Limca book of world record और golden book of world record में आवेदन कर दिया है। अनीस का कहना है कि वो इसे सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष को गिफ्ट करना चाहते हैं और उनकी स्थानीय कार्यकर्ताओं से अपील है कि वो इसमें उनकी मदद करे। फिलहाल अनीस और फैजल की बनी टोपी को पहनने के लिए आठ लोगों को उसके अंदर जाना पड़ता है, तब टोपी अपने शेप में आती है और ये टोपी इस समय आगरा में चर्चा का विषय बना हुआ है।
अनीस, ये बताइए क्या किस तरह से आपके जहन में आया कि इतनी बड़ी टोपी बनाई जाए जो एक रिकॉर्ड कायम कर सके?
पहले हमने रिकॉर्ड उसका बनाया था अंडरवेयर का, वो रिकॉर्ड नहीं बना था, इसलिए हम अब चाहते हैं कि जब तक रिकॉर्ड बनाते रहेंगे, प्रयास करते रहेंगे, जब तक हमारा Guinness book of world record में नाम दर्ज नहीं हो जाता। इसलिए हमने अखिलेश जी की टोपी बनाई है और चाहते हैं कि पार्टी पदाधिकारी हमारी इसमें हेल्प करें इसको रिकॉर्ड दर्ज कराने में।
हम्म। हेल्प कर। अच्छा अखिलेश जी, क्या आप उन कार्यकर्ता हैं या एक, एक प्रशंसक है?
जी, वो एक युवा नेता है, सिर्फ एक प्रशंसक है, हम कार्यकर्ता तो नहीं, प्रशंसक है, लेकिन प्रशंसक भी अच्छे हैं थोड़े, लेकिन ये चाहते हैं कि हमारी ये टोपी रिकॉर्ड में दर्ज हो और इसको
हम्म।
उसके बाद इस टोपी का क्या करेंगे आप?
इस टोपी को हम रखेंगे अपने पास, सहेज के रखेंगे कि हमने लाइफ अचीवमेंट है एक तरह का, जी बिल्कुल गिफ्ट करना चाहेंगे उनको, अगर हम हम चाहें उनको गिफ्ट करना चाहेंगे उनको।
गिफ्ट करना चाहते हैं कि रखना? अच्छा
उद्दीन कुरैशी है, खलीलुद्दीन कुरैशी है, शाहगंज में रहता हूँ।
अच्छा, दोबारा बताइए क्लियर। अच्छा अच्छा, आपके पड़ोसी दो बच्चों ने।
ये दो बच्चों ने, पड़ोसियों ने जो अखिलेश जी की टोपी बनाई है, मैं बहुत साथ हूँ उनसे, बहुत खुश हूँ।
हम्म हम्म।
मैं अखिलेश जी के ये चाहता हूँ कि इनका ख्याल किया जाए टोपी के लिए हम इसको भेंट करते हैं।
अच्छा, इतना टैलेंट है बच्चों में, क्या लगता है किसको आगे और प्रोत्साहन मिलना?
ये नहीं, ये तो चाहते हैं और आगे बढ़ने का, कोई चांस मिले हम तो आगे बढ़ने का।
हम्म।
जैसे अखिलेश जी हमको कुछ लिफ्ट देंगे तो हम और आगे बढ़ेंगे। आज पच्चीस फुट की टोपी बनाई हुई है, हम और चाहे पचास फुट की बनाने की टोपी कोशिश करेंगे।
अच्छा।
आगरा से संवाददाता फरहान खान की रिपोर्ट।